देखे ये कॉंग्रेस के बुद्धि दाता हैं तो स्वाभाई कुरुप से कॉंग्रेस की बाटो और राज करो की जो निती है उसी को सेम पेत्रोदा आज बयान कर रहे हैं कॉंग्रेस ने तो हमेशा ही देश को 1947 में बांटने के लिए जम्मेदार कॉंग्रेस सत्ता प्राप्ति की अतिलिपसा 1947 की भारत के विभाजन की तरास दी के लिए जम्मेदार है आजादी के बाद भी जाती के नाम पर छेटर के नाम पर भासा के नाम पर देश को बांटने का पाप भी कॉंग्रेस ने किया है सेम पेत्रोदा का यह बयान अत्यंत निंदनी है और कॉंग्रेस पार्टी को स्वयम के उन किर्टियों के लिए जो आज सेम पेत्रोदा के मुह से बोल रही है बुलवा रही है इसके लिए देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए वह उत्तर भारत दक्षिन भारव पूरवी भारत पस्यमी भारत को किस रूप में बांटने का प्रियास कर रहे है रंग और चमड़ी के आधार पर देश के किस खतरनाक साजीस का प्रदाफास यह हो रहा है यह सचमुझ बहुत खतरनाक मंसा कॉंग्रेस की दिखाता है अत्यान तो सर्मनाक वयान है निंदनी है भारत जैसे सनातन देश की 140 करोड भारत वास्यों को अपमानित करने वाला है और कॉंग्रेस को इसके लिए देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए